हेलो एवरीवन, मैं हूं sumanroy and welcome back to my channel. So आज हमारे वीडियो का जो टॉपिक है वो pending karma के ऊपर रहेगा और कैसे बहुत एक इजी टेक्निक अप्लाई करके यहाँ पे आप अपने pending karma के बारे में जान पाएंगे, उसी के ऊपर हम लोगों का आज फुल डिस्कशन रहेगा। बट उससे पहले अगर अभी तक आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then please subscribe to TheAstroViddyalaya channel and also press the bell icon ताकि इस चैनल से रिलेटेड कोई भी वीडियोस आप मिस ना करें। और अगर आपको ये वीडियो थोड़ा सा भी इन्फॉर्मेटिव लगे देन एक लाइक कर दीजिएगा, कमेंट में अपना ओपिनियन ज़रूर बताइए कि वीडियो कैसे लगा और वीडियो को जो लोग astrology फॉलो करते हैं उन लोगों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा। हमेशा खुश रहिए, यही प्रार्थना के साथ डिस्कशन पे चलते हैं। देखिए, pending karma या फिर past life का जो भी आपका karmic बैगेज है वो कैसे आप अपने horoscope का जो प्लैनेटरी प्लेसमेंट आपको मिल रहा है दिखने को, उससे आप पता लगा सकते हैं थोड़ा बहुत। इसके ऊपर मैंने पहले भी डिस्कस किया है, बट आज का हमारा जो टॉपिक रहेगा वो बहुत ही ज़्यादा इजी टॉपिक होगा और ये आप अगर astrology के बिगिनर हो तो भी आप इस चीज़ को फॉलो कर सकते हैं अपने अपने कुंडली में। तो यहाँ पे बस आपको चेक करना होगा कि kanya rashi या virgo sign आपके लगन कुंडली मतलब डी वन चार्ट में कौन से हाउस में पड़ रहा है। मतलब यहाँ पे छः नंबर का जो साइन है वो कहाँ पे लिखा हुआ है। सपोज अगर किसी का यहाँ पे मिथुन लगन की कुंडली है, तीन नंबर की मतलब लगन वाली कुंडली है, तो उनका kanya rashi फोर्थ हाउस में पड़ेगा। ठीक है, तो आपको बस यहाँ पे चेक करना है कि kanya rashi या virgo sign आपके बर्थ चार्ट के कौन से हाउस में पड़ रहा है और उसी के ऊपर हम लोगों का आज डिस्कशन रहेगा। बिकॉज ये देखिए बहुत ही ज़्यादा एक जनरल टॉपिक रहेगा, बट इससे भी आप पता लगा सकते हैं कि आपके लाइफ में कौन से एरियाज़ में आपको कहीं ना कहीं वहाँ पे ज़्यादा प्रॉब्लम्स मिलेंगे और उसको आपको सॉल्व करके आगे बढ़ना होगा। बिकॉज देखिए kanya rashi या virgo sign को क्यों आपको देखना है, बिकॉज फर्स्ट ऑफ ऑल ये जोडियाक का छः नंबर का साइन है जो कहीं ना कहीं आपका जो, जो past life रहा है उससे रिलेटेड karmic बैगेजेस को शो करता है, या फिर जो आ, हम जैसे बोलते हैं ना कि आ, रोग ऋण रिपु, तो ये जो तीन चीज़ें हैं वो आप 6th house से देख सकते हैं। तो इसीलिए virgo sign जिस भी हाउस में आपका पड़ रहा है लगन कुंडली में, उस हाउस से रिलेटेड आपको इस जन्म में चैलेंजेस भी मिलेगा, प्रॉब्लम्स भी मिलेगा, बट आप उसको कैसे सॉल्व करते करते आगे बढ़ रहे हैं उसी के ऊपर आपका इस जन्म का जो सक्सेस है वो यहाँ पे निर्भर करेगा। ठीक है, तो इसी के ऊपर हम लोगों का आज फुल डिस्कशन रहेगा। तो चलिए ज़्यादा देर ना करते हुए सीधे डिस्कशन पे चलते हैं।
अभी देखिए, अगर आपका फर्स्ट हाउस का साइन यहाँ पे virgo आ रहा है या फिर kanya rashi आ रही है, तो यहाँ पे मैं बोलूँगी कि यहाँ पे इस जन्म में आपका जो pending karma है ना, वो आपके खुद के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है। मतलब कैसे आप अपने पर्सनैलिटी को और ज़्यादा डेवलप करते हैं, कैसे आप अपने हेल्थ का ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान रखते हैं, अपने बॉडी का ध्यान रखते हैं। मतलब यहाँ पे आपको अपने रूटीन में कुछ ना कुछ मतलब ऐसी चीज़ें इंक्लूड करना चाहिए जो डायरेक्टली आपके हेल्थ के साथ कनेक्टेड हैं। मतलब कुछ फिज़िकल एक्सरसाइजेस वगैरह, जिम जाना या कुछ फ्री हैंड एक्सरसाइजेस, ये ज़रूर आपके रूटीन में होना चाहिए। अदरवाइज़ आपको आगे चल के कुछ ना कुछ मतलब हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़, मतलब कुछ बीमारी हो गई, तो ये चीज़ें यहाँ पे हो सकती हैं। तो इसीलिए ये चीज़ें आपको थोड़ा बहुत अपने रूटीन में इंक्लूड रखना होगा और रूटीन में ना आपको हमेशा डिसिप्लिन मेंटेन रखना होगा, ठीक है। अगर आपका मतलब जो लाइफ है वो बहुत ही ज़्यादा इनडिसिप्लिन में आप रहते हो तो यहाँ पे आपको ओवर थिंकिंग का प्रॉब्लम आ सकता है, छोटी-छोटी चीज़ों को लेके एंजाइटी हो जाना, या फिर आप शायद छोटी-छोटी चीज़ों को बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करते हैं, तो ये नेगेटिव थिंग्स भी यहाँ पे देखी जा सकती है, जिसकी वजह से क्या होगा, आपका खुद का जो हेल्थ है, आपका खुद का जो बॉडी है, वो यहाँ पे सफ़र कर सकता है, ठीक है। और यहाँ पे मतलब आप कौन सी चीज़ें पहन रहे हैं, मतलब अपने क्लोथिंग के ऊपर ध्यान रखिए, अपने खुद के अपीयरेंस के ऊपर ध्यान रखिए। जितना ज़्यादा आप अपने खुद के अपीयरेंस के ऊपर काम करेंगे उतना ज़्यादा लाइफ में आप इजीली सक्सेस अचीव कर पाएंगे, ठीक है। और यहाँ पे देखिए फर्स्ट हाउस में kanya rashi आ गया, इसका मतलब आपको ना लाइफ में कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स या चैलेंजेस हर डायरेक्शन से मिल सकती हैं, बट उसी को आप कैसे अपना जो इंटेलिजेंस है उसको यूज़ करके उसको सॉल्व करते हैं, बिकॉज आपके अंदर एनालिटिकल स्किल भी बहुत अच्छा हो सकता है, तो उसको यूज़ करके आप सॉल्व कर रहे हैं वो यहाँ पे देखा जाएगा। और यहाँ पे मैं बोलूँगी आप अपने कम्युनिकेशन के ऊपर भी बहुत ज़्यादा काम कीजिए, बिकॉज मरकरी का साइन आ रहा है। और यहाँ पे आप लोगों के अंदर एक हीलिंग एट्रीब्यूट भी ज़रूर देखा जाएगा, तो कोई अगर मेडिकल प्रोफेशन में जाना चाहता है या हॉस्पिटलिटी इंडस्ट्री में, उन लोगों के लिए भी मतलब अच्छा रहेगा। और यहाँ पे मैं बोलूँगी देखिए अगर virgo का साइन फर्स्ट हाउस में आ रहा है तो अगर आप ना मतलब अ, बच्चों के लिए कुछ कर पाए तो वो बहुत अच्छा रहेगा, वो बहुत अच्छा रेमेडी रहेगा। मतलब सपोज़ अगर कोई टीचर है तो उनका काम डायरेक्टली स्टूडेंट्स के साथ या बच्चे लोगों के साथ कनेक्टेड हो सकता है, या फिर आ, कुछ ना कुछ तरीके से अगर आपका प्रोफेशन मतलब बच्चे लोगों से कनेक्टेड नहीं है तो यहाँ पे आपको ऑर्फनेज वगैरह में कुछ डोनेट करना हो गया, या फिर जैसे आप छोटे बच्चे लोगों के लिए कुछ कर रहे हैं, कुछ किताबें बांटना, तो ये आपके लिए बहुत ज़्यादा मददगार साबित हो सकता है, ठीक है।
अभी अगर आपका जो सेकंड हाउस का साइन है वो यहाँ पे virgo आ रहा है तो यहाँ पे मैं बोलूँगी आपका जो pending karma है वो आपके फैमिली के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड है और आपके मनी के साथ, मतलब आपका जो इनकम या आपका सेविंग्स उसके साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड रहेगा। यहाँ पे कई बार ऐसा हो सकता है आप सेव करने की कोशिश तो करते हैं बट किसी ना किसी तरीके से फैमिली का कुछ इमरजेंसी आ गया, वहाँ पे आपका कुछ मनी निकल सकता है, तो ये चीज़ें हो सकती है। या फिर कई बार आप अपने सेविंग्स या मनी वगैरह के लिए फैमिली के ऊपर डिपेंडेंट हो सकते हैं, तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। और यहाँ पे ना मतलब फैमिली के लोगों के लाइफ में जब भी कुछ प्रॉब्लम आएगा ना तो वो लोग हमेशा आपके तरफ देखेंगे, मतलब आप वहाँ पे क्या सलाह देते हैं, तो ये चीज़ें यहाँ पे बहुत ज़्यादा देखी जाती हैं। और आप अपने फूड हैबिट्स के ऊपर ध्यान रखिए, मतलब यहाँ पे अगर आपका फूड हैबिट सही है तो आपका हेल्थ सही रहेगा, बट अगर आप बहुत ज़्यादा नॉनवेज खाते हैं, अल्कोहल या फिर स्मोकिंग का कुछ हैबिट है ना, तो इससे आगे चल के आपको हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम ज़रूर आएंगी। तो इसीलिए अपने फूड हैबिट्स में डिसिप्लिन होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा। और यहाँ पे आप अपने ओरल हाइजीन के ऊपर भी ध्यान रखिए, दो टाइम ब्रश करना आपके लिए बहुत ज़्यादा मैंडेटरी है। और आप अपने स्पीच के ऊपर, वाणी के ऊपर भी ध्यान रखिए, स्पेशली आप जब अपने फैमिली मेम्बर्स के साथ बातचीत करते हैं तो उस टाइम पे आपको ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। मतलब अगर आप अपने फैमिली मेम्बर्स या फिर आपके सिबलिंग्स वगैरह अगर हैं, कज़न्स हैं, उनको लेके अगर बहुत ज़्यादा क्रिटिसाइज़ करते हैं तो वो कहीं ना कहीं आपके फाइनेंसेस, सेविंग्स को वो हैम्पर करेगा। तो ये चीज़ें आपको नहीं करना है, ठीक है। तो इसके ऊपर आपको थोड़ा बहुत ध्यान रखने की ज़रूरत है। अभी अगर आपका जो थर्ड हाउस का साइन है वो virgo आ रहा है तो यहाँ पे जनरली मैं बोलूँगी आप जितना ज़्यादा हार्डवर्क करेंगे, लाइफ में एफर्ट डालेंगे, उतना आप लाइफ में सक्सेस अचीव कर पाएंगे। बिकॉज थर्ड हाउस का साइन virgo आ गया मतलब आपके हाथों में बहुत चीज़ें यहाँ पे आ जाती है। मतलब आप अगर यहाँ पे हार्डवर्क कर रहे हैं तो एक ना एक दिन आपको लक का सपोर्ट ज़रूर मिलेगा। यहाँ पे अगर आपके कोई छोटे भाई बहन हैं या सिबलिंग्स वगैरह, तो उनके लिए आपका जो भी यहाँ पे रिस्पॉन्सिबिलिटी बनता है तो वो आपको ज़रूर निभाना चाहिए। और आप अपने कम्युनिकेशन के ऊपर बहुत ज़्यादा काम कीजिए, स्पेशली आप जब अपने नेबर्स के साथ बात करते हैं तो उसके ऊपर आपको ध्यान रखना चाहिए। कई बार यहाँ पे अगर virgo sign थर्ड हाउस में है और एफ्लिक्टेड हो रहा है तो यहाँ पे आप अगर कुछ व्हीकल वगैरह ड्राइव करते हैं तो थोड़ा सा सावधान रहने की ज़रूरत है, बिकॉज उससे कुछ आपको प्रॉब्लम हो सकता है, कुछ एक्सीडेंट वगैरह हो जाना, तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाती है। तो इसकी वजह से हाथ में चोट लग जाना या आपके नेक पोर्शन में कुछ ना कुछ पेन रहना, तो ये चीज़ें यहाँ पे हो सकती हैं, ठीक है। और यहाँ पे मैं बोलूँगी कि आ, थर्ड हाउस में अगर virgo sign आया है तो कई बार ऐसा हो सकता है कि अगर आप वर्क के बेसिस पे थोड़ा ट्रैवलिंग वगैरह करें तो आपके लिए वो और ज़्यादा अच्छा साबित हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पे जनरली मैं बोलूँगी कि थर्ड हाउस में अगर virgo sign आया है तो ना आप हो सके तो अपने हाथों से ना कुछ ना कुछ दान करने की कोशिश कीजिए, तो आपके लिए वो बहुत ज़्यादा पॉजिटिवली वर्क कर सकता है। ठीक है, अभी अगर आपके फोर्थ हाउस में virgo sign आ रहा है तो ये बहुत ही ज़्यादा क्रुशियल प्लेसमेंट बन जाता है, बिकॉज यहाँ पे ना आपको अपने लाइक इमोशनल साइड के ऊपर काम करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे कई बार मेंटल पीस की कमी हो सकती है, तो इसीलिए उसके ऊपर ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। यहाँ पे ना आपके फैमिली लाइफ में हमेशा कुछ ना कुछ कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स लगी रहेंगी जो आपको फिक्स करना होगा वहाँ पे। ठीक है, यहाँ पे मदर के हेल्थ में भी कुछ ना कुछ इश्यूज़ हो सकते हैं, या फिर मदर के साथ भी आपका जो इक्वेशन है उसमें कुछ ना कुछ हमेशा प्रॉब्लम्स आ सकती है। ठीक है, तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाती है। मदर के लिए, मदर या फिर आपके लाइफ में मदरली फिगर्स जो भी रहेंगी उनके तरफ आपका जो भी karmic ड्यूटी बनता है वो आपको प्रॉपरली निभाना चाहिए। आपके खुद के अंदर भी एक हीलिंग क्वालिटी यहाँ पे ज़रूर देखी जाएँगी। तो यहाँ पे अगर आप लोग कुछ मतलब मेडिकल प्रोफेशन वगैरह में जाना चाहते हैं या कोई केयर गिविंग सर्विसेज में, तो आपके लिए अच्छा रहेगा, या फिर कुछ ऐसा प्रोफेशन जो कि प्रॉपर्टी रियल एस्टेट से कनेक्टेड है तो भी आपके लिए वो चीज़ें अच्छी साबित हो सकती हैं। ठीक है, और यहाँ पे मेनली यही है कि आप अपने मेंटल हेल्थ को सही रखने के लिए कैसे आप अपना रूटीन सेट करते हैं वो बहुत ज़्यादा मैटर करेगा। मतलब कुछ ना कुछ योगा मेडिटेशन लाइफ में ज़रूर इंक्लूडेड आपको रखना होगा ताकि आपका मेंटल हेल्थ सही रहे। यहाँ पे अगर virgo sign एफ्लिक्टेड हो गया, फोर्थ हाउस में राहु बैठ गया जाके, केतु बैठ गया, तो चाइल्डहुड थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक रहता है, या पेरेंट्स से जो एक्सपेक्टेड लव है वो आपको नहीं मिलता, या बर्थ प्लेस से दूर रहना, ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाती हैं। ठीक है, और यहाँ पे ओवरऑल मैं बोलूँगी अगर फोर्थ हाउस में आपका kanya rashi पड़ रहा है तो फैमिली में जब भी कुछ प्रॉब्लम आ रहा है ना, तो वहाँ पे आप ही को वो चीज़ें सॉल्व करना होगा। अगर आप आपके फैमिली में या घर से रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम आ गया और वहाँ से आप भागने की कोशिश करेंगे तो चीज़ें और ज़्यादा यहाँ पे प्रॉब्लमेटिक साबित हो सकती है। तो ये चीज़ को आपको नहीं भूलना है। और यहाँ पे रेमेडी तो यही रहेंगी कि अगर आप लोग खुद कुछ हीलिंग एक्टिविटीज़ के साथ कनेक्टेड रहे तो अच्छा है, या फिर आप मतलब जो भी मदरली फिगर्स आपके लाइफ में रहेंगे उनके तरफ जो भी आपका ड्यूटीज़ है वो निभाइए, या फिर जो ओल्ड एज होम है वहाँ पे कुछ ना कुछ आप अगर अपना सेवा वहाँ पे प्रोवाइड कर पाए तो भी आपके लिए वो चीज़ें बहुत ज़्यादा मददगार साबित हो सकती है। ठीक है, और यहाँ पे कई बार घर में ना मतलब घर के लोगों में कुछ ना कुछ मतलब यहाँ पे हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़ भी देखा जा सकता है। मतलब फैमिली में कुछ डिजीज़ हो जाना, मतलब किसी को कुछ हेल्थ इशू हो जाना, तो ये चीज़ें भी बहुत कॉमन फैक्टर देखी जाती है। अभी अगर फिफ्थ हाउस में आपका virgo sign यहाँ पे पड़ रहा है तो यहाँ पे आपका जो pending karma है वो बच्चों के साथ कनेक्टेड हो सकता है। यहाँ पे ऐसा हो सकता है आपके मतलब खुद के बच्चे के साथ भी आपका कुछ karmic लिंक यहाँ पे ज़रूर देखा जाएगा, या फिर आपका प्रोफेशन ही बच्चों से रिलेटेड हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पे जैसे मतलब देखिए आपका जो हैप्पीनेस का फैक्टर 5th house happiness को भी शो करता है, वो कहीं ना कहीं मतलब यंग एनर्जी से कनेक्टेड हो गया, मतलब यंग एनर्जी मीन्स बच्चे लोगों के साथ कनेक्टेड हो गया, ठीक है। तो ये चीज़ यहाँ पे देखी जाएंगी। और यहाँ पे मैं बोलूँगी कि देखिए virgo sign अगर 5th house में पड़ा है ना, तो आप ना बहुत ज़्यादा मतलब प्रैक्टिकली चीज़ें देखते हैं, मतलब हैप्पीनेस को भी आप थोड़ा सा उसमें प्रैक्टिकलिटी ऐड कर देना, तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाती हैं। काफ़ी ज़्यादा एनालिटिकली आप चीज़ें सोचते हो और आपका जो इंटेलिजेंस है वो वैसे ही काम करता है। तो ऐसा हो सकता है आप लोग जैसे कुछ फाइनेंस, अकाउंटिंग या फिर जैसे मैथ्स वगैरह में भी आप लोग अच्छे हो सकते हैं, या फिर एज अ हीलर भी आप लोग बहुत ज़्यादा अच्छे कर सकते हैं। और यहाँ पे मैं बोलूँगी कि कई बार यहाँ पे अगर virgo sign 5th house में है और अगर एफ्लिक्टेड हो रहा है तो कोई ऐसा लव अफेयर आपके लाइफ में आ सकता है जो बहुत ही ज़्यादा ट्रॉमेटिक हो, ठीक है, तो उससे आपको कुछ ना कुछ लेसन्स मिलना, ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। और यहाँ पे 5th house में अगर kanya rashi पड़ रहा है तो ऐसा हो सकता है कि जब भी आप कॉलेज में जा रहे हैं एजुकेशन वगैरह परस्यू करने, तो उस टाइम पे कुछ ना कुछ आपको लाइफ में चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। उसको आप कैसे सॉल्व करके आगे बढ़ते हैं उसी के ऊपर आपका जो सक्सेस है वो यहाँ पे निर्भर करेगा। देखिए 5th house वैसे भी पूर्व पुण्य का हाउस माना जाता है, तो इसीलिए आपके फैमिली में भी जो पूर्वज हैं उनका जो यहाँ पे मैं बोलूँगी karmic जो भी चीज़ें हैं ना वो आपके साथ कनेक्टेड हो जाती है। तो अगर आपका virgo sign का जो लॉर्ड होता है मरकरी, वो किसी तरीके से सही बैठ गया चार्ट में, तो यहाँ पे आप ओवरऑल आपका एडुकेशन भी बहुत अच्छे से कंप्लीट हो जाएगा। और यहाँ पे मतलब ऐसा लव रिलेटेड या चाइल्ड बर्थ से रिलेटेड बहुत खास कुछ प्रॉब्लम आपको यहाँ पे नज़र नहीं आएंगी। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाती है। बट फिर भी 5th house में अगर virgo sign पड़ रहा है तो मेरा सजेशन यही होगा कि आप अगर छोटे बच्चे लोगों के लिए कुछ कर पाए, ऑर्फनेज वगैरह में कुछ दान डोनेशन कर पाए, तो वो आपके लिए अच्छा रहेगा। और नॉर्मली 5th house में अगर virgo sign है तो यहाँ पे वेडनेसडे के दिन स्पेशली कोई भी विष्णु मंत्र चैंट करना आपके लिए बहुत ज़्यादा शुभ होगा। अभी अगर 6th house में आपका virgo sign पड़ रहा है तो ये बहुत ही ज़्यादा एक karmic प्लेसमेंट बन जाता है, बिकॉज 6th house वैसे भी मतलब pending karma को शो करता है, वहाँ पे virgo sign आ गया मतलब लाइफ में डिसिप्लिन रखना होगा, रूटीन सेट रखना होगा। 6th house में virgo आ गया।
अदरवाइज़ कुछ ना कुछ हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम्स आपको दिखने को मिलेंगी। यहाँ पे अगर घर पे आप कोई पेट रख पाए तो बहुत अच्छा रहेगा, या स्ट्रे एनिमल्स को अगर फीड करा पाए तो वो भी बहुत अच्छा यहाँ पे रहेगा आपके लिए। और यहाँ पे ना आप अगर बहुत ज़्यादा परफेक्शनिस्ट है, चीज़ों को लेके, छोटी-छोटी चीज़ों को लेके बहुत ज़्यादा सोचते हैं, तो वो आपके लिए नेगेटिवली इफ़ेक्ट कर सकता है। तो वो चीज़ें आप थोड़ा बहुत कम कर दीजिए, ठीक है। अपने प्रोफेशन में वो चीज़ें रखिए तो अच्छा है, बट आप अपने पर्सनल लाइफ, पर्सनल रिलेशनशिप में अगर बहुत ज़्यादा परफेक्शनिस्ट बनते हैं ना, तो वो आपके लिए बैकफायर कर सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ को आपको थोड़ा सा ध्यान में रखना चाहिए। और यहाँ पे मैं बोलूँगी कि 6th house में virgo sign पड़ा है, मतलब आप एक प्रॉब्लम सॉल्वर के रूप में जन्मे हो, तो यहाँ पे लाइफ में जो भी प्रॉब्लम्स आपको मिलेंगी ना, उसको आपको सॉल्व करते रहना होगा। लोन रिलेटेड प्रॉब्लम से आपको थोड़ा सा ध्यान, मतलब थोड़ा सा यहाँ पे सतर्क रहने की ज़रूरत है और फाइनेंसेस को अच्छे से मैनेज करना चाहिए। यहाँ पे कई बार मैटरनल आपके जो फैमिली है, मदर के साइड के फैमिली या फिर कज़न्स वगैरह, उनके साथ आपका यहाँ पे कुछ ना कुछ karmic लिंक या karmic बैगेज का कुछ कनेक्शन हो सकता है, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाती हैं। और यहाँ पे मेनली मैं बोलूँगी अगर आपका 6th house में virgo sign पड़ा है और वो बहुत ही ज़्यादा प्रोमिनेंटली प्लेस्ड है, तो आप लोग अगर कुछ ऐसे फील्ड में जाएँ जो इधर मेडिकल से कनेक्टेड है या लॉ से कनेक्टेड है, या पुलिस रिलेटेड कुछ हो गया फील्ड, तो वहाँ पे आप काफ़ी ज़्यादा अच्छे कर सकते हैं, ठीक है। बिकॉज वहाँ पे आपके अंदर जो भी स्किल्स हैं उसको आप प्रॉपरली यूज़ कर पाएंगे। अदरवाइज़ वो कहीं ना कहीं आपके पर्सनल लाइफ में ना एक मतलब आर्गूमेंटेटिव आपका एक कुछ नेचर हो सकता है, मतलब बात बात में आर्गूमेंट्स हो जाना लोगों के साथ, बिकॉज आपका 6th house का साइन virgo पड़ रहा है, मतलब आप एरीज एसेंडेंट के हो, तो वैसे भी थोड़ा सा वो होता है ना सडन एक एंगर बर्स्ट, वो आप लोगों का रह सकता है, या चीज़ें बहुत जल्दबाजी में करना, मतलब थोड़ा सा वो इम्पेशंस जो होता है जो कि एरीज साइन में देखा जाता है, कंपेरेटिव जो नेचर है, तो इसीलिए आप लोगों के लिए ये फील्ड ज़्यादा सही रहेगा, ठीक है। अभी अगर आपका जो 7th house का साइन है वो virgo पड़ रहा है, तो यहाँ पे मैं बोलूँगी कि देखिए यहाँ पे कहीं ना कहीं मैरिड लाइफ में डिस्टर्बेंसेस रहती है, ठीक है। अनलेस एंड अनटिल अगर आपका मरकरी बहुत ज़्यादा अच्छे से प्लेस्ड है, जो कि रेयर टू रेयर केसेस में होता है, बिकॉज मरकरी एक ऐसा प्लैनेट है जो वैसे भी डुअलिटी को दर्शाता है, ठीक है। और यहाँ पे अगर virgo का साइन uh, पड़ रहा है 7th house में, तो मैरिड लाइफ में दिक्कतें तो आती हैं। यहाँ पे कई बार ऐसा हो सकता है आपके स्पाउस के हेल्थ में कुछ प्रॉब्लम आ जाए, ठीक है, बट वहाँ पे आपको वो चीज़ सॉल्व करना होगा, बिकॉज आप प्रॉब्लम सॉल्वर किस एरिया में बनेंगे, अपने मैरिज के एरिया में, या अगर आप बिजनेस पार्टनरशिप करते हैं तो वहाँ पे, ठीक है, और यहाँ पे एक से ज़्यादा शादी वगैरह का भी योग देखा जाता है, डुअल साइन पड़ रहा है 7th house में, तो ये चीज़ें कॉमन फैक्टर है। यहाँ पे फ्रेंड्स का इन्वॉल्वमेंट ज़्यादा नहीं होना चाहिए आपके मैरिज में। नेटवर्क सर्कल आप जिन भी लोगों के साथ मतलब कनेक्शन बनाते हैं वो थोड़ा ध्यान से आफ्टर मैरिज। और यहाँ पे पार्टनर के फ्रेंड्स के वजह से या उनके कोई सिबलिंग के वजह से भी आपके मैरिड लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स आ सकती है। और, और यहाँ पे आपके जो पार्टनर होंगे ना, वो उनके अंदर भी थोड़ा कुछ चाइल्ड लाइक क्वालिटीज़, बच्चों के जैसे कुछ क्वालिटीज़ आपको नज़र आ सकती है, या फिर वो कुछ हीलिंग फील्ड से कनेक्टेड हो सकते हैं, जैसे मेडिकल प्रोफेशन हो गया या कुछ लॉ रिलेटेड प्रोफेशन हो गया, ठीक है, या फिर फाइनेंस से रिलेटेड, तो इन सारे फील्ड से उनका कुछ कनेक्शन रह सकता है। और यहाँ पे जैसे मैं बोलूँगी उनके अंदर भी एक प्रॉब्लम सॉल्विंग क्वालिटी आपको ज़रूर नज़र आएंगी। ऐसा हो सकता है आपके पार्टनर जो होंगे ना वो बात बात पे आपको क्रिटिसाइज़ करना, ये चीज़ें आप थोड़ा बहुत देख सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे कुछ ना कुछ पार्टनर को ना हेल्थ रिलेटेड प्रॉब्लम रह सकती है, इसका बहुत हाई चांसेस रहता है। इसलिए आफ्टर मैरिज अगर दोनों एक साथ थोड़ा स्ट्रे एनिमल्स को फीड करे या फिर ऑर्फनेज वगैरह में कुछ दान डोनेशन करे, वो आप लोगों के लिए अच्छा रहेगा। घर पे पेट रखना भी आपके लिए शुभ होगा, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। और यहाँ पे अगर आप लोग बिजनेस पार्टनरशिप भी कर रहे हैं तो शुरुआत में इनिशियली थोड़ा दिक्कतें आ सकती हैं, बट बाद में वो धीरे धीरे 35 36 के बाद ठीक होना स्टार्ट हो जाएगा। ओके, अभी अगर आपका जो 8th house है उसमें virgo sign यहाँ पे पड़ रहा है, तो यहाँ पे मैं बोलूँगी देखिए आपका जो pending karma या karmic बैगेज है वो बहुत ही ज़्यादा इंटेंस है यहाँ पे, बिकॉज 8th house के साथ जुड़ गया, मतलब यहाँ पे आपका जो मतलब इंटीमेसी लाइफ है आपके पार्टनर के साथ ना, उसमें मतलब थोड़ा बहुत डिस्टर्बेंसेस आपको फील होगा। मतलब ऐसा हो सकता है कुछ ना कुछ प्रैक्टिकल रीजंस की वजह से। अभी देखिए ऐसा हो सकता है कुछ आ, मतलब फाइनेंशियल इश्यूज़ की वजह से आप शायद जो भी मतलब इंटीमेट मोमेंट्स होगा आपके पार्टनर के साथ उसको शायद प्रॉपरली इंजॉय ना कर पाए, या फिर ऐसा कुछ मतलब आपको कुछ ऐसा भी हो सकता है कि आपका जो सीक्रेट बॉडी पार्ट है उसमें कुछ हेल्थ प्रॉब्लम मतलब कुछ बीमारी आ जाना, तो इसकी वजह से भी आपका जो इंटीमेसी लाइफ है आपके पार्टनर के साथ वो कहीं ना कहीं यहाँ पे डिस्टर्ब्ड हो सकता है। और ऐसा भी हो सकता है आप ना बहुत डिटेलिंग में सोचते हो वो चीज़ें, तो इसकी वजह से भी कहीं ना कहीं आपके मैरिड लाइफ में कुछ प्रॉब्लम्स या दिक्कतें आ सकती है। तो ये चीज़ आपको थोड़ा सा ध्यान रखना होगा। यहाँ पे आपके इन लॉज के साथ भी आपका कुछ यहाँ पे pending karma जुड़ जाता है। यहाँ पे ऐसा भी हो सकता है कि शादी के बाद आपको मतलब इन लॉज से ही बहुत ज़्यादा फाइनेंशियल बेनिफिट या गाइडेंस ये सारी चीज़ें मिले, तो ये भी यहाँ पे देखी जाएंगी। और यहाँ पे अगर आपका कुछ भी रिस्पॉन्सिबिलिटी अपने इन लॉज की तरफ बनता है तो वो आपको ज़रूर निभाना चाहिए, तो ही आपका जो karmic साइकिल बनता है ना वो यहाँ पे आप लोग ब्रेक डाउन कर पाएंगे, ठीक है।
और यहाँ पे जैसे कि अष्टम भाव में अगर virgo का साइन पड़ रहा है तो रूटीन एकदम बहुत अच्छे से सेट करके चलना आपके लिए तो बहुत मुश्किल होने वाला। मतलब होने वाला है बिकॉज़ हमेशा कुछ ना कुछ चेंजेस आता रहेगा, ठीक है। मतलब यहाँ पे सपोज़ आप लोगों का कुछ टाइमिंग ऐसा है, वर्क का कुछ टाइमिंग, देन सडनली वो चेंज हो जाएगा, वर्क टाइमिंग में सडन चेंजेस आ जाना, या फिर आपका जो वर्क है वो कुछ जैसे कि इमरजेंसी से कनेक्टेड हो सकता है, इमरजेंसी सर्विसेज जो हो गया या मेडिकल प्रोफेशन से कनेक्टेड होना, तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। आप लोगों के अंदर भी हीलिंग क्वालिटीज़ बहुत अच्छी देखी जाएंगी, तो इसीलिए आप अगर मेडिकल प्रोफेशन स्पेशली गाइनो रिलेटेड कुछ प्रोफेशन में जाना चाहते हैं तो वो भी आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छा साबित हो सकता है, ठीक है। और यहाँ पे आपका कहीं ना कहीं रिसर्च की तरफ बहुत इंक्लिनेशन जा सकता है, तो कोई रिसर्च रिलेटेड फील्ड या फिर ऑकल्ट astrology ये सब के बारे में भी आप काफ़ी ज़्यादा जानना चाहेंगे, तो इससे रिलेटेड भी आप अगर कुछ अपना प्रोफेशन बनाना चाहते हैं तो उसमें भी आप ज़रूर आगे बढ़ सकते हैं, ठीक है। बट यहाँ पे मैं यही बोलूँगी कि अष्टम भाव में अगर virgo का साइन पड़ रहा है तो आपको अपने हेल्थ के ऊपर ज़्यादा से ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है, बिकॉज़ कुछ ना कुछ मतलब सडन डिजीज़ मतलब आपको हो सकता है जिसकी वजह से ना मतलब आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स आ सकती है। इसीलिए अभी से अपने खाने पीने के ऊपर बहुत ज़्यादा ध्यान रखिए। पाइसिस का साइन सेकेंड हाउस में पड़ रहा है, बहुत ज़्यादा अगर आप लोग कुछ अल्कोहल वगैरह पीते हैं तो उसको आपको कट डाउन ज़रूर करना चाहिए, मतलब कुछ अगर एडिक्शन प्रॉब्लम है बिकॉज उसी के वजह से आपको कुछ ना कुछ सडन हेल्थ प्रॉब्लम्स आ सकती हैं, ठीक है। तो ये चीज़ें आपको थोड़ा सा कम करना चाहिए। और अ, मतलब यहाँ पे जो भी आपका इंटीमेसी रहेगा अपने पार्टनर के साथ ना, उसको ज़्यादा प्रैक्टिकली मत सोचिए, उसको ज़्यादा एकदम मतलब छोटी-छोटी डिटेलिंग को मत ध्यान दीजिए, ठीक है। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखना चाहिए। कई बार यहाँ पे virgo sign पड़ने से अ, यहाँ पे जैसे सेकेंड मैरिज का योग बन जाना या एक से ज़्यादा मतलब पार्टनर, मल्टीपल पार्टनर्स के साथ इन्वॉल्वमेंट, तो ये चीज़ें भी कई बार देखी जा सकती हैं, ठीक है। अभी देखिए अगर आपका नाइन्थ हाउस का जो साइन है वो virgo पड़ रहा है तो यहाँ पे आपका जो भी karmic ड्यूटी है वो आपके फादर या फादरली फिगर या गुरु फिगर्स की तरफ देखा जाएगा। मतलब यहाँ पे आपको लक का सपोर्ट भी तभी मिलेगा जब आप जो भी आपका karmic ड्यूटीज़ है आपके फादर की तरफ वो आप प्रॉपरली निभाते हैं, तब आपको लक का सपोर्ट मिलना स्टार्ट हो जाएगा। या फिर सपोज़ फादर ने आपको कुछ एडवाइस दिया, उसको आप फॉलो अप करने की कोशिश कीजिए लाइफ में, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। कई बार फादर के साथ ही आपको कुछ ना कुछ मतभेद वाला जो इशू है वो यहाँ पे देखी जा सकती है। और यहाँ पे देखिए मैं बोलूँगी कि आ, kanya rashi अगर नाइन्थ हाउस में पड़ रहा है तो आप अगर कुछ हायर स्टडी का सोचेंगे तो वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स आपको मिल सकती है, बट उसको आप कैसे रिजॉल्व करके आगे बढ़ते हैं वही यहाँ पे आपका चैलेंजिंग फैक्टर रहेगा। और यहाँ पे क्या होगा ना कि आपका जो भी बिलीफ सिस्टम है अगर उसमें कोई मतलब कुछ बोल देना तो ऐसा हो सकता है आप वहाँ पे कुछ आर्गूमेंट करना स्टार्ट कर दे। तो ये चीज़ आपको नहीं करनी है। बिकॉज़ वैसे भी virgo अगर नाइन्थ हाउस में पड़ता है ना तो आप जो भी मतलब जैसे रिलीजियस चीज़ें हैं उसको लेके ना बहुत ज़्यादा मतलब सोचते हैं, उसके डिटेलिंग में जाते हैं कि ये करना सही होगा कि वो करना सही होगा, कौन सा धर्म सही है। तो ये थोड़ा सा आपका चलता है आपके अंदर वो चीज़ें, मतलब बहुत प्रैक्टिकली आप वो चीज़ें देखते हैं, रिलीजियस चीज़ें हो गई या जो भी मतलब धर्म से रिलेटेड जो भी चीज़ें हैं, तो बहुत प्रैक्टिकली एक अप्रोच आपका वहाँ पे रहता है। तो यहाँ पे अगर आप इन सारी चीज़ों में बहुत ज़्यादा उलझ जाते हैं ना तो लाइफ में प्रॉब्लम्स आपको ज़्यादा मिलेंगी, ठीक है। यहाँ पे अगर आप सर्टेन कोई पर्टिकुलर भगवान को फॉलो करते हैं या कोई पर्टिकुलर आपका धर्म है उसी को आप फॉलो करना चाहते हैं, वहाँ पे कोई अगर कुछ बोल भी दे, वहाँ पे आपको ज़्यादा उन लोगों के साथ उलझने की ज़रूरत नहीं है। तो ये चीज़ को आपको ध्यान में रखना होगा, ठीक है। और यहाँ पे ओवरऑल यही है कि आप नॉर्मली अगर वेडनेसडे के दिन अगर कोई भी विष्णु टेंपल जा पाए तो वो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा, या फिर विष्णु मंत्र का जाप करना भी आपके लिए बहुत ज़्यादा मददगार साबित होगा। लक को अगर आप एनहेंस करना चाहते हैं, कम्युनिकेशन स्किल के ऊपर काम कीजिए, और हो सके तो अगेन virgo का साइन है तो जो भी बच्चे लोग हैं उनकी अगर आप किसी भी तरीके से मदद कर दे तो भी आपके लक में आपको बहुत ज़्यादा बढ़ोतरी यहाँ पे नज़र आएंगी, ठीक है। अभी अगर आपका जो टेंथ हाउस का जो साइन है वो virgo पड़ रहा है तो अगेन एक बहुत ज़्यादा karmic एंगल बन जाता है। वर्क रिस्पॉन्सिबिलिटी काफ़ी ज़्यादा होने वाली है, बॉस का एक्सपेक्टेशन भी आपसे बहुत ज़्यादा रहेगा और कहीं ना कहीं आपके वर्क एनवायरनमेंट में लोग आपकी तरफ ही देखेंगे, जब भी कुछ प्रॉब्लम आएगा कैसे वो सॉल्व होगा, मतलब सब कुछ कहीं ना कहीं आप वहाँ पे रिजॉल्व करेंगे एज अ प्रॉब्लम सॉल्वर, मतलब आपके वर्क एनवायरनमेंट का कुछ ऐसा ही सिनेरियो देखा जाएगा, ठीक है। और यहाँ पे virgo sign पड़ रहा है टेंथ हाउस में, तो कहीं ना कहीं कुछ कम्युनिकेशन से रिलेटेड वर्क आपके लिए अच्छा रहेगा, मार्केटिंग, सेल्स या फिर फाइनेंस से रिलेटेड वर्क, या अगर आप मेडिकल प्रोफेशन में जाना चाहते हैं हीलिंग वर्क भी आपके लिए बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा। और यहाँ पे टेंथ हाउस में virgo sign पड़ रहा है, मतलब आप अपने फादर के फैमिली के साथ कैसे अपना रिलेशन मेंटेन रखते हैं वो भी बहुत ज़्यादा मैटर करेगा। कई बार मदर इन लॉ के साथ भी आपका यहाँ पे कुछ karmic रिलेशन रह सकता है, तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। और यहाँ पे ओवरऑल मैं यही बोलूँगी कि virgo का साइन अगर टेंथ हाउस में पड़ रहा है तो आप अगर अपना प्रॉपर हंड्रेड परसेंट एफर्ट दे रहे हैं अपने कैरियर में तो आपको ज़रूर एक जो overall name, fame, status, reputation वो लाइफ में आप ज़रूर अचीव कर पाएंगे, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाती हैं। अभी देखिए अगर यहाँ पे इलेवेंथ हाउस का साइन virgo पड़ रहा है तो यहाँ पे मैं बोलूँगी कि आपका जो pending karma है ना वो आपके एल्डर सिबलिंग्स वगैरह के साथ कनेक्टेड हो जाता है। मतलब जब भी उन लोगों को आपकी ज़रूरत हो तो वहाँ पे आपको रहना चाहिए, या फिर आपके फ्रेंड्स के साथ, आपके प्रोफेशनल नेटवर्क सर्कल के साथ बहुत ज़्यादा कनेक्टेड रहता है आपका pending karma. मतलब इन लोगों के साथ आपको अपना कम्युनिकेशन भी बहुत अच्छे से मेंटेन करना चाहिए। फ्रेंडशिप आप कैसे मेंटेन करते हैं वो बहुत ज़्यादा मैटर करेगा। और यहाँ पे जनरली देखिए इलेवेंथ हाउस विश फुलफिलमेंट का भी हाउस होता है, तो अगर आप ये सारे डोमेन पे, मतलब जैसे फ्रेंड्स का डिपार्टमेंट हो गया, आपके सिबलिंग्स का डिपार्टमेंट हो गया, वहाँ पे आप आपका जो भी ड्यूटीज़ बनता है वो आप अच्छे से निभा रहे हैं, मतलब कम्युनिकेशन भी अच्छे से मेंटेन कर रहे हैं, उन लोगों को सपोर्ट भी कर रहे हैं, तो यहाँ पे आपका जो भी विशेस है वो ज़रूर यहाँ पे मैनिफेस्ट होगा। आपका जो भी इनकम वगैरह है उसमें भी आपको ग्रोथ ज़रूर दिखने को मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे जनरली देखिए इलेवेंथ हाउस का अगर साइन virgo पड़ रहा है तो यहाँ पे आपको ना मतलब काफ़ी ज़्यादा मेहनत के बाद, एफर्ट डालने के बाद आपको रिजल्ट मिलेगा। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। और यहाँ पे मैं बोलूँगी कि आ, अगर आप लोग कोई रिसर्च से रिलेटेड वर्क के साथ कनेक्टेड रहे या कुछ मेडिकल प्रोफेशन के साथ कनेक्टेड रहे, बिकॉज वृश्चिक का लगन पड़ रहा है, तो वो फील्ड्स आपके लिए काफ़ी ज़्यादा अच्छी साबित हो सकती है। मतलब यहाँ पे मैं यही बोलूँगी कि आप कोई ऐसे फील्ड के साथ अगर कनेक्टेड हो जहाँ पे आप डायरेक्टली लोगों की प्रॉब्लम को सुनते हो और उसका कुछ सोल्यूशन देते हैं, तो वहाँ से आपको ज़्यादा से ज़्यादा मनी जनरेट हो सकता है। तो ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाएंगी। कई बार आपके अगर बड़े भाई बहन हैं तो उनके लाइफ में कुछ ना कुछ हेल्थ रिलेटेड इश्यूज़, ये चीज़ें यहाँ पे देखी जाती है, या मैरिड लाइफ में प्रॉब्लम्स, चैलेंजेस, ये चीज़ें भी हो सकती है। अभी last but not the least, अगर ट्वेल्थ हाउस का साइन virgo पड़ रहा है, इसका मतलब है कि आ, यहाँ पे आप लिब्रा एसेंडेंट के हो और यहाँ पे देखिए मतलब ट्वेल्थ हाउस का साइन virgo पड़ रहा है, इसका मतलब ना कहीं ना कहीं अंदर ही अंदर कभी-कभी ऐसा हो सकता है बहुत ज़्यादा मतलब ओवर थिंकिंग का प्रॉब्लम रह सकता है, एंजाइटी का प्रॉब्लम रह सकता है, कई बार नींद में कुछ प्रॉब्लम्स होना, तो ये चीज़ें यहाँ पे हो सकती है। इसीलिए अगेन मैं यहाँ पे बोलूँगी आप अपना रूटीन को सेट कीजिए, स्पेशली आपका स्लीपिंग साइकिल का जो मतलब रूटीन है वो ठीक होना चाहिए। मतलब आप किस टाइम पे सोने जाते हैं और किस टाइम पे मॉर्निंग में उठते हैं, तो ये टाइमिंग आपका ठीक होना चाहिए। अदरवाइज़ कुछ ना कुछ आपको लाइफ में प्रॉब्लम्स हमेशा लगी रहेंगी, कुछ ना कुछ इसी की वजह से हेल्थ इश्यूज भी आपको ट्रिगर हो सकता है। ओवर थिंकिंग का प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा यहाँ पे देखा जाता है अगर virgo का साइन ट्वेल्थ हाउस में पड़ रहा है। ट्वेल्थ हाउस में अगर virgo का साइन है, डोनेशन आपके लिए बहुत अच्छा रेमेडी है।
स्पेशली बुधवार के दिन आप अगर जैसे कुछ खाना डोनेट करते हैं या किसी भी टाइप ऑफ डोनेशन, पैसा भी आप डोनेट कर सकते हैं, तो वो आपके लिए बहुत ज़्यादा पॉजिटिविटी लेके आ सकता है, ठीक है। यहाँ पे अगर आप लोग डायरेक्टली लाइक कुछ हॉस्पिटलिटी रिलेटेड वर्क के साथ कनेक्टेड रहते हैं तो बहुत ज़्यादा अच्छा रहेगा आपके लिए। और यहाँ पे ओवरऑल मैं बोलूँगी कि virgo का साइन अगर ट्वेल्थ हाउस में पड़ रहा है तो ना कई बार ऐसा होता है कि मतलब आपको पता है कि ये चीज़ आपको कैसे सॉल्व करना है, मतलब जो भी चैलेंजेस लाइफ में आ रहा है कहीं ना कहीं आप जानते हो, मतलब आपका इनर सेल्फ वो जानता है कि कैसे इसको सॉल्व करना है, बट ना वो आप मैनिफेस्ट नहीं कर पाते बिकॉज वही है ट्वेल्थ हाउस मतलब virgo में पड़ रहा है, तो ये प्रॉब्लम्स आपको यहाँ पे दिखने को मिल सकती है। और यहाँ पे मतलब अपना जो इनर सेल्फ है उसको सही रखने के लिए, मतलब अपने सोल बॉडी का जो कनेक्शन है उसको प्रॉपरली मेंटेन रखने के लिए आपको ज़रूर से ज़रूर लाइफ में योगा इंक्लूड रखना ही चाहिए। अदरवाइज़ कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स, कुछ ना कुछ दिक्कतें, हमेशा हेल्थ का कुछ प्रॉब्लम आ गया, अभी देखिए लिब्रा एसेंडेंट वाले हैं तो रिलेशनशिप का कुछ प्रॉब्लम हो गया, मैरिड लाइफ में कुछ इश्यूज हो गया, बस इनका हेल्थ में भी वो डिटोरिएट होना शुरू हो जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें यहाँ पे ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी रहेगा, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे आप लोगों को बताने की कोशिश की है कि आपका जिस भी हाउस में kanya rashi फॉल हो रहा है उससे आप कैसे इजीली आप अपने past life का जो भी karmic बैगेज है या pending karma उसको इजीली फाइंड आउट कर सकते हैं। तो आज का जो डिस्कशन है वो यहीं तक रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye bye.